सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो आ गए हैं आप तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले क्लास सेवेंथ साइंस का चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है हीट। देखिए प्यारे बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये। जो चैप्टर है प्यारे बच्चों, ये आपके हायर क्लासेस में बहुत काम आने वाला है। देखिए हीट, हीट क्या होती है प्यारे बच्चों? हीट एक एनर्जी होती है। हीट क्या होती है? हीट एक एनर्जी होती है जो प्यारे बच्चों क्या करती है, हमारे आसपास अवेलेबल है। अब आप लोग सोचेंगे कि हमारे रूम में भी हीट अवेलेबल है। जी हाँ प्यारे बच्चों, आप लोग के रूम में भी हीट बहुत अच्छे तरीके से अवेलेबल है। और तो और प्यारे बच्चों, आप लोग मान लीजिए कि, रुकिए एक मिनट, मान लीजिए कि आप लोग जब आप लोगों को बुखार आता है तो आप लोग की शरीर गर्म हो जाती है। ऐसा क्यों? तो प्यारे बच्चों ऐसा हीट के वजह से ही होता है। और तो और प्यारे बच्चों, हीट की वजह से हमारा खाना पकता है, हीट के वजह से हम बहुत सारे काम करते हैं, हीट की वजह से इंजन भी बहुत सारे चलते हैं, और इसी के साथ साथ हीट की वजह से हम लोग हीटर को भी यूज करते हैं। तो प्यारे बच्चों, जो हीट होती है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका हम अलग-अलग जगह अलग-अलग तरीके से बहुत ज़्यादा वैरायटी में यूज़ करते हैं। तो इसीलिए हीट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब प्यारे बच्चों बात करेंगे हीट एंड कोल्ड की। देखिए प्यारे बच्चों, यदि कभी भी आपकी को, कोई भी चीज़ यदि आपको गर्म लग रही है तो इसका मतलब क्या? मतलब उसमें हीट है। कोई भी चीज़ आपको यदि प्यारे बच्चों गर्म लग रही है तो उसमें उसका मतलब क्या? उसमें हीट है। और प्यारे बच्चों यदि कोई भी चीज़ आपको गर्म लग रही है तो क्या है उस, इसका मतलब उसमें हीट नहीं है। ये नहीं कि उसमें कोल्ड है, नहीं, कोल्ड तो तब होता है जब हीट उस किसी बॉडी में नहीं रहती है। नहीं समझ आया? मान लीजिए कि इस बॉडी में हीट है, मतलब नहीं, इस बॉडी में हीट है, मान लीजिए रेड कलर का जो सब्सटेंस मैंने यहाँ गोला गोला बनाया है वो हीट है, तो इस बॉडी में हीट है यानी ये बॉडी गर्म होगी। इस बॉडी में नहीं है तब ये ठंडी हुई ना। तो इसीलिए प्यारे बच्चों, हीट एनर्जी यदि किसी के पास रहती है तो गर्म होता है, यदि किसी के पास नहीं रहती हो तो कैसा होता है? ठंडा होता है। अब मान लीजिए कि ये है एक चम्मच, मान लीजिए इस ये है यस और ये है दूसरा यस, ठीक। अब मान लीजिए इसके पास है हीट, इसके पास हीट नहीं है, तो बताइए प्यारे बच्चों ठंडा कौन होगा? ये वाला। क्यों? क्योंकि इसके पास हीट नहीं है। तो समझ में आया? तो यही होता है हमारे डे टू डे लाइफ में हीट और कोल्ड। अब प्यारे बच्चों आते हैं आपकी एक्टिविटी पे। देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ पे दिखाया गया है कि अब मान लीजिए कि आपका एक हाथ जब आप पानी में डालते हैं तो आपको कैसा महसूस होता है? ठंडा। एक हाथ आप अपना पानी में डालते हैं, दूसरा हाथ तो आप लोगों को मान लीजिए गर्म महसूस होता है। तो बताइए वो कौन सा हाथ है जो गर्म है?
तो प्यारे बच्चों गर्म हाथ कौन होगा? गर्म हाथ वो वाला हाथ होगा जिसे पानी में डालते ही हमें क्या महसूस हो? ठंडा महसूस हो। क्या महसूस हो प्यारे बच्चों? ठंडा। क्यों? क्योंकि यदि हमारा हाथ गर्म है अब पानी में हम डालें तो हमें ठंडा लगेगा, तो मतलब हम समझ जाएंगे कि पानी कैसा है, मतलब कि तो अब हम समझ जाएंगे कि हमारा हाथ ये वाला कैसा है, गर्म है। ठीक है, तो समझ में आया ना? यदि कोई भी डाउट हो प्यारे बच्चों, यदि कोई भी सिंगल डाउट भी हो तो कमेंट कर दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है ना। अब प्यारे बच्चों जैसा हम लोग जानते हैं हीट को अब हमने परिचय ले ही लिया, अब बात करते हैं टेम्परेचर की। प्यारे बच्चों टेम्परेचर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यदि आप लोगों को जिस प्रकार से मान लीजिए अपने ये कोई, कोई या नहीं, मान लीजिए ये आपका घर है, होम, ये है आपका स्कूल, आपको अपने होम से स्कूल जाना है। अब आपको यदि ये दूरी नहीं पता है तो आप लोग क्या करेंगे, मतलब थोड़ी कठिनाई तो होगी ही। तो आप लोग ये नहीं चाहते कि यार मेरे घर से स्कूल की दूरी कितनी होगी, हाँ ये है चार किलोमीटर और ये है चार किलोमीटर। उसी तरह से प्यारे बच्चों जिस जैसे आप इसे किलोमीटर में नाप रहे हैं उसी प्रकार से हम लोग टेम्परेचर को किस में नापते हैं, या तो हम लोग डिग्री सेल्सियस में नापते हैं या तो डिग्री केल्विन में नापते हैं। किसमें? केल्विन। ये आप लोग हायर क्लास में पढ़ेंगे, आप लोगों के लिए ज़रूरी नहीं है, ये आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। देखिए प्यारे बच्चों जो सेल्सियस स्केल होता है इसमें प्यारे बच्चों क्या होता है, इसमें हम लोग यूज़ करते हैं थर्मामीटर में, ये हमें हमारे बॉडी का टेम्परेचर बताता है। जैसे मान लीजिए आप लोग देखे होंगे कि जब आप लोग को बुखार होता है तो जब डॉक्टर होते हैं वो लोग क्या करते हैं, एक थर्मामीटर ले करके आपके या तो जीभ में डाल देंगे या तो आपके हाथ के नीचे वाले यानी भुजा के नीचे वाले पार्सन में डाल देंगे। मान लीजिए आपकी हाथ है तो यहाँ पे डाल देते हैं, ठीक है। तो प्यारे बच्चों वो क्या होता है, वो थर्मामीटर होता है, वो आपके बॉडी के टेम्परेचर को बताता है कि आपके पास कितना बुखार है। तो प्यारे बच्चों इसीलिए हम लोग थर्मामीटर का यूज़ करते हैं। और तो और प्यारे बच्चों हमारे बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर वो कितना है, थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। तभी ना लोग कहते हैं और ये सिक्सटी डिग्री का बुखार है और ये सेवेंटी डिग्री का बुखार है। तो थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस यदि आपकी बॉडी का टेम्परेचर है तो मान लीजिए आपको कुछ नहीं है। यदि फोर्टी है तो मान लीजिए हाँ थोड़ा बहुत असर है, ठीक। फोर्टी तो गर्मी की वजह से भी हो जाता है कभी कभी, ठीक। तो प्यारे बच्चों मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। यदि आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम लोग बात करेंगे कि हीट कैसे ट्रांसफ़र होती है, तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं।